हेलो एवरीवन, स्वागत है आपका इस YouTube channel Learn Till Life में। तो जैसा कि आप जानते हैं कि इस सेशन में SP bakshi बुक के important one word substitution cover करते हैं और इस सेशन में जितने भी one word substitution है जो डिनोट करते हैं काइंड्स ऑफ गवर्नमेंट के, उसे वन शॉट में कवर करेंगे। तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं। उससे पहले लाइक कर दीजिए और अभी तक चैनल सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो जल्दी से चैनल सब्सक्राइब कर लीजिए। ये हमारा सोशल मीडिया है, इसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, तो जाकर वहाँ पे ज्वाइन कर सकते हैं। तो देखते हैं क्या रहने वाला है वन वर्ड। तो सबसे पहला वन वर्ड है एनार्की। एनार्की मतलब होता है एब्सेंस ऑफ गवर्नमेंट, यानी कि जिसमें सरकार की अनुपस्थिति हो, यानी कि जिसमें कोई गवर्नमेंट हो ही ना, उसको क्या बोलते हैं, एनार्की बोलते हैं, यानी कि एब्सेंस ऑफ गवर्नमेंट, सरकार की अनुपस्थिति हो जाएगा, ठीक है। सेकंड है एरिस्टोक्रेसी। एरिस्टोक्रेसी मतलब होता है गवर्नमेंट बाय द नोबेल या फिर लॉर्ड्स, यानी कि जो रईस लोग होते हैं या फिर जो लॉर्ड्स होते हैं उनके द्वारा जो गवर्नमेंट होती है, उनके द्वारा जो शासन किया जाता है, उनको क्या बोला जाता है, एरिस्टोक्रेसी बोला जाता है, ठीक है। यानी कि GOVERNMENTS बाय नोबेल्स या फिर लॉर्ड्स बोल सकते हैं, यानी कि रईसों या फिर प्रभुओं द्वारा सरकार। थर्ड है ऑटोक्रेसी। तो ऑटोक्रेसी मतलब होता है गवर्नमेंट बाय वन पर्सन, यानी कि इसको डिक्टेटरशिप भी बोला जाता है, यानी कि कोई एक पर्सन जो क्या कर रहा है और पूरा शासन कर रहा है, उसको क्या बोलेंगे, ऑटोक्रेसी बोलेंगे। जैसे हिटलर के टाइम में आपको देखने को मिला था डिक्टेटरशिप, तो एक वो क्या था, ऑटोक्रेसी था, यानी कि एक व्यक्ति द्वारा जो सरकार है उसको तानाशाही भी बोला जाता है, ठीक है, जहाँ तानाशाह चलता हो। फोर्थ है ऑटोनॉमी। ऑटोनॉमी मतलब होता है the right of self government, यानी कि स्वशासन का जो अधिकार होता है उसको क्या बोला जाता है, ऑटोनॉमी बोला जाता है, ठीक है। तो ऑटोनॉमी क्या हो गया, the right of self government, यानी कि स्वशासन का अधिकार। फिफ्थ है ब्यूरोक्रेसी। ब्यूरोक्रेसी मतलब होता है गवर्नमेंट रन बाय ऑफिशियल्स, यानी कि जो ऑफिशियल्स होते हैं, जो सरकारी अधिकारी होते हैं, उनके द्वारा जो गवर्नमेंट रन किया जाता है, चलाया जाता है, उसको ब्यूरोक्रेसी बोला जाता है। क्या बोला जाता है, ब्यूरोक्रेसी। तो ब्यूरोक्रेसी मतलब क्या हो गया, गवर्नमेंट रन बाय ऑफिशियल्स, यानी कि सरकारी अधिकारियों द्वारा जो चलाई जाती है गवर्नमेंट, उसे ब्यूरोक्रेसी बोला जाता है। नेक्स्ट है डेमोक्रेसी, जो कि हमारे देश में है। डेमोक्रेसी मतलब होता है गवर्नमेंट बाय द पीपल, यानी कि हम लोग खुद अपना जो प्रतिनिधि होता है उसे चूज करते हैं और वो हमारे ऊपर रूल करता है, ठीक है। तो जनता द्वारा जो सरकार चुनी जाती है उसको डेमोक्रेसी बोला जाता है, ठीक है। नेक्स्ट है ग्रेंटोक्रेसी। ग्रेंटोक्रेसी क्या है, ग्रेंटोक्रेसी का मतलब होता है गवर्नमेंट बाय ओल्ड मैन, यानी कि मान लीजिए कि कोई ऐसा जगह जहाँ के सारे ओल्ड मैन मिल के गवर्नमेंट सरकार चला रहे हो, शासन कर रहे हो, उसको क्या बोलेंगे, ग्रेंटोक्रेसी बोलेंगे। नेक्स्ट है केकिस्टोक्रेसी। केकिस्टोक्रेसी मतलब होता है government by the worst person, यानी कि जो सबसे घटिया लोग इंसान है उसके द्वारा जो सरकार चलाया जा रहा है उस तो उसको क्या बोलेंगे, केकिस्टोक्रेसी। तो ये सारे वन वर्ड जो सब्स्टिट्यूशन आप यहाँ पर सीख रहे हैं, ये बहुत बार एसएससी में पूछे जा चुके हैं। तो एसएससी के जो भी एग्जाम्स है, CGL, CHSL, GD हो गया, एमटीएस हो गया, तो इन सारे एग्जाम में मल्टीपल टाइम्स पूछे गए क्या one word substitution है, तो इसको ध्यान में रखना है और अच्छे से नोट करते चलना है। नेक्स्ट है नियोक्रेसी। नियोक्रेसी मतलब होता है government by the inexperience person, यानी कि जो अनुभवहीन पर्सन होता है, जिसके पास किसी भी काम का एक्सपीरियंस नहीं है, तो उसको नियोक्रेसी बोलेंगे। तो नियो से न्यू से रिलेट करके याद रख सकते हैं, यानी कि जो नया पर्सन होता है, नया लोग, उसको क्या, उसके पास किसी भी तरह का एक्सपीरियंस नहीं होगा तो उसको क्या बोलेंगे, नियोक्रेसी बोलेंगे। जैसे मान लीजिए आपको ही आज प्राइम मिनिस्टर बना दिया जाए, मतलब मान लीजिए ऐसा नहीं किया जा रहा है, तो मान तो आप क्या करेंगे, आपको खुद पता नहीं होगा कि कैसे क्या होता है, फिर आपको टाइम लग जाएगा सब कुछ सीखने में, ठीक है। नेक्स्ट क्या है, ओल्कोक्रेसी। तो ओक्लोक्रेसी, ओक्लोक्रेसी यहाँ पे क्या है, इसका मीनिंग होता है गवर्नमेंट बाय मॉब, यानी कि जो भीड़ द्वारा जो सरकार होता है। मॉब मतलब क्या होता है, जो गुस्सा वाला जो मतलब भीड़ होता है, गुस्साए हुए जो लोग होते हैं, ठीक है। जैसे मान लीजिए कि जब कहीं झगड़ा होता है तो बहुत सारे लोग गुस्से में जाते हैं, तो उनको क्या बोला जाता है, मॉब बोला जाता है, यानी कि जो गुस्सा वाला भीड़ होता है तो उसको ओल्कोक्रेसी बोल सकते हैं, ठीक है, ओक्लोक्रेसी। नेक्स्ट है ओलिगोक्रेसी, ओलिगो ओलिगार्की। क्या है, ओलिगार्की। तो ओलिगार्की का मीनिंग होता है government by a few person, मतलब कुछ लोगों द्वारा जो गवर्नमेंट चलाया जाता है उसको क्या बोला जाता है, ओलिगार्की। इसका हिंदी मीनिंग हो जाएगा चंद लोगों की सरकार, यानी कि कुछ लोगों का जो सरकार होता है उसको ओलिगार्की बोला जाता है। नेक्स्ट है पेनार्की। पेनार्की मतलब होता है गवर्नमेंट रन यूनिवर्सली, यानी कि जो सरकार स्वतंत्र चलती है उसको क्या बोला जाता है, पेनार्की बोला जाता है, ठीक है। पेनार्की मतलब क्या होता है, जो स्वतंत्र चलती है सरकार उसको क्या बोलेंगे, गवर्नमेंट रन यूनिवर्सली, यानी कि पेनार्की। नेक्स्ट है गवर्नमेंट रन बाय रिच, यानी कि जो धनिक लोग हैं, अमीरों का जो सरकार होता है उसको क्या बोलेंगे, प्लूटोक्रेसी बोलेंगे। तो प्लूटोक्रेसी मतलब क्या हो गया, जो अमीरों द्वारा सरकार चलाया जा रहा है। मान लीजिए कि जहाँ के रिच पर्सन है, जैसे मान लीजिए कि अगर ऐसा रूल आ गया इंडिया में तो जो भी बड़े बड़े बिजनेसमैन है वो क्या करेंगे, हमारे ऊपर रूल करेंगे। तो ये एक समझ लीजिए एक तरह का घटिया ही है। सेकुलर, नेक्स्ट क्या है, सेकुलर। तो सेकुलर का क्या होता है मीनिंग कि government not by the law of religion, यानी कि सरकार धर्म के नियमों से नहीं है। जो मतलब क्या हो, गवर्नमेंट ऐसा जो क्या हो, जो नियम है, जो रिलीजियस कानून है उसके एक्स्ट्रा उसको क्या बोलेंगे, धर्म सर, सरकार धर्म के नियमों से नहीं। नेक्स्ट है मोनार्की। मोनार्की मतलब होता है गवर्नमेंट बाय ए किंग, यानी कि मान लीजिए कि जो मोनार्की मतलब होता है कि किसी एक ही फैमिली द्वारा क्या किया जा रहा है, शासन किया जा रहा है, तो उसको मोनार्की बोलेंगे, ठीक है। यानी कि जो government run by a king या क्वीन, यानी कि किसी एक राजा या रानी द्वारा सरकार जो चल रहा है उसको क्या बोलेंगे, मोनार्की बोलेंगे। नेक्स्ट है थियार थियार्की। थियार्की मतलब होता है गवर्नमेंट बाय द गॉड्स, यानी कि जो देवताओं द्वारा जो सरकार चलाया जाता है उसको थियार्की बोलेंगे। क्या बोलेंगे, थियार्की बोलेंगे, यानी कि governments by the gods. Next है थियोक्रेसी। थियोक्रेसी मतलब होता है government by the law of religious, यानी कि जो धर्म के नियमों द्वारा सरकार चलती है उसको थियोक्रेसी बोला जाता है। जो भी मतलब रिलीजियस रूल हैं उसके अनुसार देश चल रहा है उसको क्या बोलेंगे, धर्म के द्वारा जो सरकार चल रहा है उसको थियोक्रेसी बोलेंगे। तो आज के लिए इतना ही। I hope आपको वीडियो अच्छा लगा होगा। वीडियो कैसा लगा कमेंट सेशन में ज़रूर बताइएगा, ठीक है। तो मिलते हैं फिर अगले सेशन में। Thanks for watching. जय हिंद।